हेलो बच्चों, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो अभी पढ़ाई को लेके बहुत परेशान होंगे या उनके मार्क्स उतने बेहतर नहीं आ रहे होंगे और उनका जो मोरल होगा धीरे धीरे डाउन होता जा रहा होगा। तो ऐसी समस्याओं को सॉल्व करने के लिए आपको चाहिए सेवन डेज़ का मिनिमम स्टडी प्लान, ताकि आप कम से कम पहले सात दिन एक्सपेरिमेंट करिए अपने ऊपर। सात दिन जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे आप पढ़ने की कोशिश करिए, धीरे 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 आपकी पढ़ाई में मन भी लगेगी और धीरे धीरे आपका जो ये हेडेक है कि सर मेरा पेपर आ रहा है, मुझे कैसे भी पढ़ाई करना चाहिए या पढ़ने का सही तरीका इस समय क्या है ताकि मेरा जो एग्ज़ाम है बेहतर हो जाए और जो मेरी रिक्वायरमेंट है या जो मेरी खुद से अपेक्षाएँ हैं वो मैं फुलफ़िल कर सकूँ, यानी कि खुद के लिए जो मैंने सोच रखा है अपनी पढ़ाई को लेके एटलीस्ट मैं वो काम कर पाऊँ। तो चलिए बच्चों, सात दिन का प्लान आपसे डिस्कस करते हैं कि अगले सात दिन आपको किस तरह से अपनी पढ़ाई को करना चाहिए ताकि आपकी पढ़ाई धीरे धीरे क्या होने लगे, अच्छी होने लगे और एग्जामिनेशन जो भी आपने गोल बनाया हो कि एग्ज़ाम में इतना परसेंट या इतना नंबर या ये रैंक लाना है, उसके काबिल आप अपने आप को बना पाओ। तो चलिए बच्चों, डिस्कशन से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे खास बात क्या है, ये छोटा सा डायग्राम आपको दिखाई दे रहा होगा या एक अभी ये प्रेजेंट टाइम में बहुत सारे बच्चों के हालात होंगे और वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होंगे, है ना। उनको लग रहा होगा यार मेरा इतना टाइम छः महीने तो ख़त्म हो चुका है, अब मुझे क्या, अब तो मेरे पास टाइम ही नहीं बचा है, इतने सारे बैकलॉग हो गए, इतना सारा सिलेबस पढ़ा दिया गया है। तो आपको बेटा घबराने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए क्योंकि अभी आपके पास बहुत सारा टाइम बचा हुआ है। किसी भी एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने के लिए मोर देन सफिशियंट टाइम आपके पास बचा हुआ है। बस आपको पता नहीं है कि इस जो अभी आपके पास टाइम है उस टाइम में करना क्या है या कैसे अपनी पढ़ाई को अच्छी करनी है या कैसे अपने आप को उस माहौल में ढालना है ताकि आपका जो स्ट्रेस है या जो आपकी मुसीबतें हैं वो पढ़ाई को लेके कम हो सके। तो चलिए बात करते हैं कुछ ऐसी चीज़ों की जिसको आपको कहीं ना कहीं समझने की ज़रूरत होती है। कहावत ये होती है कि अगर कोई अनुशासनहीन इंसान है, अनुशासनहीन का मतलब बदमाश है या कोई काम आपका फिक्स नहीं है, शेड्यूल आपका कोई फिक्स नहीं है, तो वो काम आप कितनी भी शिद्दत से करने की कोशिश क्यों ना करो, वो काम आपका अच्छा नहीं हो सकता। तो अमिताभ बच्चन का एक डायलॉग भी आपने देखा होगा, चाहे मोहब्बतें मूवी में ऐसा कुछ आपने बोला, परंपरा करके, है ना, कि परंपरा, प्रतिष्ठा और जो भी है एक्स वाई जेड जो भी है उनका अपना डायलॉग है। मैं अपनी भाषा में बात करूं बेटा तो बेसिकली एक बच्चे या एक स्टूडेंट के लाइफ में जो मेन होता है वो डिसिप्लिन होता है। आप स्टूडेंट बोल दीजिए या आप किसी भी शख्स के बारे में, किसी भी इंसान के बारे में जिसको अपने जीवन में कुछ करना है, है ना, सबके लिए इंपॉर्टेंट क्या है होता है डिसिप्लिन। अगर आप डिसिप्लिन में हो, अगर आप प्रॉपर वे में अपना काम कर रहे हो तो डेफिनेटली उस काम में आप लोग, आपको कहीं ना कहीं सफलता दिखाई देगी। और अगर आप अनुशासित ही नहीं हो तो आपको बनता हुआ भी काम बेकार लगेगा। तो बेसिकली सारा का सारा मुद्दा किसका है, आपका अनुशासन का है। तो बेसिकली एक लाइन यहाँ पे लिखा हुआ है, discipline displaces the कांस्टेंट रिक्वायरमेंट ऑफ मोटिवेशन, यानी कि जो अनुशासन होता है ये आपके लगातार जो ज़रूरत होती है ना, कोई लगातार आपको पुश करता रहे, जो कहते हैं ना हमको बस भाई किसी मोटिवेशन लेक्चर देखना या हमको कोई मोटिवेट करने वाला मिल जाए तो मज़ा आ जाए यार, हम ये काम कर लेंगे। बेटा मोटिवेट करने के बाद क्या होगा, आप एक जगह मोटिवेट हो जाओगे, आधे घंटे, एक घंटे या एक दिन, दो दिन या एक हफ्ते या दस दिन के लिए मोटिवेट रहोगे, फिर वही बन जाओगे। तो अगर मोटिवेशन के पीछे भाग के आप कोई काम करने की कोशिश करोगे तो काम हंड्रेड परसेंट फुलफिल नहीं होगा या हंड्रेड परसेंट अच्छा नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपने जीवन में किसी भी काम को करने के लिए के एक, एक घंटे, दो घंटे, चार घंटे का अनुशासन बना लो तो धीरे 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 आपको रिजल्ट दिखाई देगा उसका, ठीक है। वो तुरंत नहीं दिखाई देगा, लेकिन उसका जो इफेक्ट होगा बेटा लंबे समय के लिए बेहतर होगा। तो चलिए एक ग्राफ आपसे डिस्कस करते हैं। देखिए जो मोटिवेशनल लेक्चर देख के लोग काम करते हैं उनका हालत ये होता है, एक पर्टिकुलर टाइम के बाद वो जहाँ से शुरू होते हैं बेटा वहीं पे आके फिर से ख़त्म हो जाते हैं, यानी कि यहाँ से शुरू किए है ना और फिर यहीं आके ख़त्म हो जाते हैं। ये है मोटिवेशन का ग्राफ। और ज़रा डिसिप्लिन का ग्राफ देखिए, डिसिप्लिन में अगर आप हैं तो आपका रेट ऑफ ग्रोथ तो बेटा कम होगा, लेकिन धीरे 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 आपके जो आ, काम है उसमें धीरे धीरे आपको इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा। और एक टाइम ऐसा आएगा कि जो बेटा डिसिप्लिन से आप अचीव कर सकते हो वो मोटिवेशन से कभी अचीव नहीं कर सकते। तो डिसिप्लिन इंपॉर्टेंट है, ना कि मोटिवेशन। आपने अमिताभ बच्चन की डॉक्यूमेंट्री अगर देखी होगी तो उनका, उनके बारे में लोग कहते हैं कि जब उनको इंडस्ट्री शुरू शुरू में इंडस्ट्री ने एक्सेप्ट नहीं किया था because उनकी जो वॉइस थी काफ़ी हैवी थी, है ना, भारी आवाज़ थी। लेकिन जब वो इंडस्ट्री में गए, जब उनको दोबारा मौका मिला घुसने का इंडस्ट्री में, तो बेटा उन्होंने ना अपने लाइफ में एक रूल बताया, बनाया कि अगर मान लीजिए आठ बजे या छः बजे, मतलब किसी भी टाइम पे उनकी शूटिंग होती थी तो सबसे पहले वो वहाँ पे सेट पे पहुँच जाते थे। तो उन्होंने अपने जीवन में एक अनुशासन बनाया जिसके हिसाब से वो धीरे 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 आपको पता है उनको इस इंडस्ट्री का महानायक कहा जाता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने आप को हमेशा अनुशासन में रखा। तो यदि आप कोई अनुशासित होके कोई काम करते हो तो उसका परिणाम अलग लेवल का मिलता है, लेकिन जब आप कोई मोटिवेट होके कोई काम करते हो तो हो सकता है अच्छा हो जाए, वो तुक्का लग जाता है कभी-कभी, लेकिन मैक्सिमम कंडीशन में होता है कि आपका उससे नुकसान ही होता है, ठीक है। तो मोटिवेशन और डिसिप्लिन वाली बात तो हो गई। तो कोशिश करिए कि आप अपने किसी भी, किसी भी काम को करने के लिए हो उसको अपने आदतों में लेकर आइए, मतलब हैबिट बनाइए उसको, ना कि मोटिवेटेड रहिए, है ना। मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है, हमें अनुशासन में आने की ज़रूरत है। जब आप हर दिन कोशिश करेंगे दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा पढ़ने के लिए, यानी कि आपकी जो ज़रूरत हो जाएगी रोज़ की, बेटा अगर आप एक जो मैं प्लान बता रहा हूँ इस प्लान पे थोड़ा सा अमल करेंगे तो आपकी कहानी बेहतर हो जाएगी पढ़ाई को लेके।
आर क्यू आर एक ऐसा रूल होता है बेटा, एक ऐसा रूल है, आर क्यू आर स्ट्रेटेजी बोल दीजिए या रूल बोल दीजिए, ये एक साइंटिफिक रूल है, या आपने अगर कभी इस चीज़ को फॉलो भी करा होगा तो आपको उसको परिणाम जरूर दिखाई दिया होगा कि पहले आप क्या करिए, किसी भी चीज़ को, मान लो पढ़ाई लिखाई के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे बेटा, किसी भी, जैसे मान लो कोई टॉपिक है, कोई कॉन्सेप्ट है, सबसे पहले उसको आराम से बैठ के आप रीड करिए। क्या करिए, रीड करिए। जब आप रीड कर लीजिए, जैसे मान लो मैं फिजिक्स के बारे में बात करूँ या मैथमेटिक्स के बारे में बात करूँ या केमिस्ट्री के बारे में, बायो या किसी भी सब्जेक्ट के बारे में, तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट को आप अच्छे से पढ़िए। देन क्या करिए, देन कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद बेटा ये क्यों क्या कह रहा है, क्यों कह रहा है, क्वेश्चंस लगाइए, यानी कि आप प्रैक्टिस करिए बहुत सारे क्वेश्चंस की, यानी कि प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, क्वेश्चंस की बेटा प्रैक्टिस करिए, बहुत सारे सवाल लगाइए ताकि आपका जो कॉन्फिडेंस हो धीरे धीरे इंप्रूव हो जाए। और आर फिर से बता रहा है, चलो ये दो काम कर लिए, फिर कितने दिन तक एक ही चैप्टर पढ़ोगे, आगे चैप्टर पे पढ़ोगे, आगे बढ़ोगे ना बेटा, हाँ सर बढ़ेंगे। तो बेटा जब आगे वाले चैप्टर पे बढ़ोगे तो कहीं ना कहीं पीछे वाले चैप्टर को भूलना शुरू हो जाएगा। तो फिर से क्या करना चाहिए आपको, रिवीजन पे ध्यान देना चाहिए, यानी कि read, practice question and revision. ये बेटा आर क्यू आर रूल है जिसे आप सभी बच्चों को फॉलो करना चाहिए। अब देखिए मैं सात दिन का प्लान आपको डिस्कस करने जा रहा हूं कि यदि अभी तक आपने अपने आप को पढ़ाई को लेकर सुधारा नहीं है तो अगले सात दिन का प्लान आपका क्या होना चाहिए बेटा, कैसे आपको काम करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। फर्स्ट सेकेंड थर्ड डे में, यानी कि first day second day third day में बेटा आपको करना क्या होगा, इजी टॉपिक को पिक करना होगा, आसान टॉपिक को बेटा पिक करना होगा, और उन आसान टॉपिक को समझने के लिए, पढ़ने के लिए, सीखने के लिए आपको आर क्यू आर स्ट्रेटेजी को फॉलो करना पड़ेगा, या रूल आपको क्या लगाना पड़ेगा, आर क्यू आर. आर का मतलब होता है रीड, क्यू का मतलब प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चंस या क्वेश्चन प्रैक्टिस, या फिर से आर जो आ रहा है बेटा इसका मतलब होता है रिवीजन। तो इजी टॉपिक में हो, यानी कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड डे आपको यही नियम लगाना चाहिए कि इजी टॉपिक को आराम से पढ़ेंगे, फिर क्वेश्चन लगाएंगे, फिर रिवीजन करेंगे। और यही मेथड इन सब में लगाना है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ यहीं लगाना है, लेकिन स्टार्ट करने के लिए कम से कम ये तो आपको करना आना ही चाहिए। किसी भी चीज़ को करने के लिए ये तीन स्टेप ये हमेशा काम आएगा। पढ़ाई लिखाई में तो भाई ये हमेशा काम आएगा, read, question practice and revise, read, question practice and revise, ठीक है ना। तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड डे आपको क्या करना होगा, आसान टॉपिक चूज करना होगा। देन आपको क्या करना होगा, तीन दिन के बाद आपको मीडियम टॉपिक, यानी कि जो कठिनाई थोड़ी सी क्या हो, आसान से थोड़ी सी कठिन हो, यानी कि मीडियम टॉपिक को थोड़े से टफ, मतलब मॉडरेट कह सकते हो, मॉडरेट टॉपिक को चूज करना चाहिए। मॉडरेट टॉपिक पे कौन सा नियम लगाना चाहिए, अलार्म नियम लगाना चाहिए, अलार्म स्ट्रेटेजी लगाना चाहिए। और यही नियम आपके स्कूल में लगता है, आपके कोचिंग में लगता है, आपके इंस्टीट्यूट में लगता है, अलार्म रूल, है ना।
अलार्म रूल क्या है कि भाई जो भी ड्यूरेशन आप फिक्स करिए, मान लो हमको 30 से 40 मिनट पढ़ना है, 30 टू 40 मिनट बेटा हमको पढ़ना है, 30 टू 40 मिनट्स हमको किसी टॉपिक को लगातार पढ़ना है पहले, है ना। तो हम क्या करें, पहले 30 से 40 मिनट आराम से उस टॉपिक को पढ़ें बैठ के, ठीक है। फिर हम एक अलार्म लगाएंगे, अच्छा 30 से 40 मिनट हम बिना हिले, बिना इधर उधर डिस्टर्ब हुए, बिना सोशल मीडिया टच किए, बिना अपने मन को भटकाए हुए आराम से पढ़ेंगे। 30 से 40 मिनट पढ़ लीजिए, फिर आप वहाँ पे ड्रॉप लीजिए, 5 मिनट 10 मिनट का गैप लीजिए, फिर आप फिर से बैठिए पढ़ने के लिए। तो ये नियम आपको लगा के चलना चाहिए या इसकी ज़रूरत है आपके पास कि जब आप मीडियम टॉपिक बैठिए पढ़ने के लिए तो आप अलार्म स्ट्रेटेजी लगाइए। जैसे स्कूल में या किसी कोचिंग में हमेशा देखिए एक फिक्स बेल होता है, उसके बाद में घंटी बजती है और उसके बाद में नया बेल मतलब शुरू होता है। और जब भी अच्छे संस्थाओं में जाओगे, इंस्टीट्यूट में, कोचिंग इंडस्ट्री में जाते हो, तो हर एक बेल के बाद 5 मिनट 10 मिनट का गैप मिलता है, ताकि आपका माइंड क्या हो ना, रिलैक्स मोड में आ सके, ठीक है। तो बेसिक बेसिक चीज़ें फॉलो करना बेटा ज़रूरी है। अगर आप फॉलो करोगे तो कहीं ना कहीं आपको बेहतर ही रिजल्ट मिलेगा। अब क्या करना है सर, चौथे और पांचवें दिन तो हमने मीडियम टॉपिक को पढ़ लिया, day four and day five तो हमने मीडियम टॉपिक पढ़ लिया। Day six and day seven के लिए क्या चूज करना है बेटा, छठे और सातवें दिन आपको क्या करना है, अब आपको जो कठिन टॉपिक लग रहे थे एक चैप्टर के अंदर या दो चैप्टर के अंदर, जो भी आपने इन छः दिनों में पाँच दिनों में पढ़ा है, इनमें जो कठिन टॉपिक लग रहा था उसको आखिरी दो दिन में आपको पढ़ना है। हार्ड टॉपिक को लास्ट टू डेज में कवर करना है, छठे और सातवें दिन बेटा कवर करना है। और इसमें दस नियम, दस मतलब ten use ten minutes rule, यानी कि दस मिनट का रूल लगाना है। कैसा रूल लगाना है दस मिनट का सर, कि यार देखो कठिन टॉपिक है और लगातार उसको तीस चालीस मिनट आप झेल नहीं पाओगे, तो आपको करना क्या होगा कि कम से कम दस मिनट, कम से कम दस मिनट फोकस होकर उस चीज़ को पढ़ना चाहिए। मिनिमम टेन मिनट जब आप उसको पढ़ोगे तो लगेगा कि हाँ यार थोड़ा थोड़ा आ रहा है। और पढ़ो एक बार, खुद से पढ़ो, फिर रफ लेके खुद से लिखने की कोशिश करो। हंड्रेड परसेंट गारंटी मेरी है कि लगभग लगभग जो पहले नॉलेज आपका जीरो था हार्ड टॉपिक को लेके, एक बारी जब मेरे हिसाब से आप पढ़ोगे तो इसमें मिनिमम 50 टू 60 परसेंट कॉन्सेप्ट या जो इसकी चीज़ें हैं आपको एटलीस्ट 50 टू 60 परसेंट ज़रूर से ज़रूर क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये रूल्स आपको लगा के अगले सात दिन तक पढ़ाई करना है और लगातार चीज़ों को देखते रहना है, रिवीजन भी करते रहना है। ये नहीं कि पहले पढ़ लिए एक चैप्टर फिर अगले चैप्टर पर गए तो पहला चैप्टर भूल जाओ, नहीं बेटा, यही तो गलती दुनिया करती है। आपको क्या करना है, पहला चैप्टर पढ़ लिए, दूसरे पे गए तो पहले का रिवीजन भी करना है। तो जब ऐसे इस तरीके से आप पढ़ते रहोगे तो आपका कॉन्फिडेंस धीरे धीरे मोरल, मोरल भी यानी कि आपका जो कॉन्फिडेंस मोटिवेशन है वो भी बढ़ता रहेगा और आपको पढ़ाई में मन भी लगने लगेगा और मज़ा भी आने लगेगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।